टाटा मोटर्स अपने मजबूती के लिए जाना जाता है टाटा नेक्सोन, ईवी, टियागो और हैरियर जैसी गाड़ियों को गरहाकों की तरफ से बहतरीन रेटिंग मिली है अब ये सभी गाड़ियां डीजल की बज़ाए ज़ादा तर पेट्रॉल इंजन में आ रही है कम्पनी के मताबिक अब डीजल की बज़ाए पेट्रॉल कारें लोगों को ज़ादा पसंद आ रही है इस सेग्मेंट में ज़ादातर यूजर्स लो माइलेज यूजर्स हैं जिनके लिए टाटा की डीजल कारें फिट नहीं बैठती हैं BS4 की डीजल कारें नए स्टांडर्ट की तरह नहीं है और खर्चा भी ज़ादा आ रहा है ऐसे में BS6 आ जाने से अब लोगों की डिमान पेट्रॉल इंजिन के लिए ज़ादा है वैसे तो एक डीजल इंजिन आपको अच्छी एकॉनवी और शांदा ड्राइव अनभव देता है ऐसे में टियागो और टिगॉर के 1.2 लीटर के पेट्रॉल इंजिन के अगर बात करें तो ये गाड़ियां भी ठीक ऐसी ही है वहीं फ्यूल एकॉनमी के मामले में भी इन गाड़ियों ने डीजल इंजिन को कड़ी टकर दी है बतादें कि आने वाले समय में टाटा मोटर्स अलट्रोस के साथ टर्बो पेट्रॉल दे सकता है जिबकि हारियर को भी इन-हाउस डैवलप किया गया है जिसमें टर्बो पेट्रॉल इंजिन मिल सकता है आपको कैसा लगा हमारे वीडियो में कॉमेंट बॉक्स में बताएं वीडियो को शेर करें लाइक करें बाकि देश रुदुनिया की तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे डिजिटल चानल टीवी नाइन भारत वर्ष परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार राद 10 बजे टीवी नाइन भारत वर्ष पर